नमस्कार, मैं हूं संजय कुमार। आपको बताना चाहूंगा कि जब से आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका की चयन मुक्ति रद्द किया है नीतीश सरकार, तब से और जब से वेतन में वृद्धि किया है नीतीश सरकार, तब से सरकारी कर्मचारी सीडीपीओ और सुपरवाइजर एलएस की जो है कमीशन में बढ़ोतरी हो गई। ये खबर हम आपको बता रहे हैं, सूत्रों के द्वारा जानकारी दी हुई खबर है। जब तक इसकी एविडेंस मेरे पास नहीं आ जाती है तब तक हम इसकी पुष्टि नहीं करते हैं। लेकिन जो सेविका सहायिका की जो ये खबर आ रही है, सूत्रों के द्वारा जो खबर मिल रहा है, इस खबर के तौर पर हम आपको बताना चाहेंगे कि जैसे ही नीतीश कुमार की बढ़ोतरी हुई है, जैसे ही नीतीश कुमार ने बढ़ोतरी किया है, उसी प्रकार से आंगनबाड़ी के ऑफिसर, सीडीपीओ, सुपरवाइजर और डीपीओ अपने कमीशन को जो है बढ़ा दिया है। सीडीपीओ का कहना है कि अब भाई तुम्हारा सैलरी बढ़ गया है, नीतीश को नीतीश कुमार ने तुम्हारी सैलरी में बढ़ोतरी किया है, इसीलिए अब मुझे भी बढ़ा करके कमीशन दो, अन्यथा अगर तुम कमीशन मुझे नहीं देते हो तो कोई ना कोई नुक्स निकाल करके हम तुम्हें चयन मुक्ति कर ही देंगे। अब सेविका और सहायिका पहले से भी इसकी शिकार है कि पोषाहार में से तीन से चार हजार रुपये की हर मंथ जो है लेती है कमीशन सीडीपीओ। उसके डर से तो कोई भी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका इसकी आवाज नहीं उठाता है और नहीं कोई एविडेंस देते हैं। हालांकि मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस इस बार की धरना प्रदर्शन में जो चयन मुक्ति जो सेविका सहायिका हुई थी वो सीडीपीओ के आदेश पर सीडीपीओ के लिस्ट तैयार किए हुए लिस्ट के आधार पर ही डीपीओ ने और सरकार की कर्मचारी ने इन्हें चयन मुक्ति रद्द किया था। उनमें से आपको बताना चाहूंगा कि उनमें से कम से कम तो मुझे 25 परसेंट सेविका से बात हुआ और उस सेविका ने कहा कि हम लोग इस सीडीपीओ के जुर्म के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, इसलिए हम लोग उसके नज़र में पहले से खटक रहे थे, लेकिन वो जो है मौका की तलाश कर रही थी, लेकिन जब ही मौका उसके हाथ लगा उन लोगों ने हम लोगों का लिस्ट बना करके डीपीओ को दे दिया और डीपीओ जो है आ, गलत तरीके से हम लोग को जो है चयन मुक्ति कर चयन मुक्ति हम लोगों को जो है करवा दिया। लेकिन उसके बाद नीतीश कुमार की चुनाव पहल को देखते हुए नीतीश कुमार ने इसको चयन मुक्ति रद्द किया है। अगर ये चुनाव की वक्त अगर नहीं होता, चुनाव के समय अगर नहीं होता तो नीतीश कुमार ने इस चयन मुक्ति को रद्द नहीं करता, इसमें बढ़ोतरी नहीं करता। सिर्फ और सिर्फ चुनाव को दिखावा करते हुए नीतीश कुमार ने चयन मुक्ति रद्द किया है और इसमें दस सौ पचास और दस सौ पच्चीस का बढ़ोतरी किया है। उसमें भी दस सौ पच्चीस और दस सौ पचास की जो बढ़ोतरी हुई है उसमें सुपरवाइजर और सीडीपीओ और एलएस का जो है डिमांड बढ़ गया। इस डिमांड के ऊपर जो कारण है वो कारण सिर्फ एक ही है कि जब तक इन सीडीपीओ, एलएस और डीपीओ के ऊपर नीतीश कुमार जांच नहीं बैठाते हैं तब तक इसका जो कमीशन का सिलसिला है वह जारी रहेगा। लेकिन उससे पहले इसी बीच में इसी बीच में और भी सीडीपीओ के द्वारा आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को ये कहा जाता है कि इस इस धरना प्रदर्शन के आवर में जो जितनी पोषाहार की मामला हुई थी और पोषाहार जो बाकी रह गया था उसमें से 50 परसेंट तुम रख लो और 50 परसेंट मुझे दे दो। तुम अगर तुम बच्चे को खिलाओ या चाहे नहीं खिलाओ उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, हम तुम्हारा रजिस्टर मेंटेनेंस कर देंगे, तुम मुझे इसमें से 50 परसेंट का हिस्सा दे दो और फिर 50 परसेंट तुम रख लो। ये सबसे बड़ी सवाल है, ये सबसे बड़ी सवाल है कि नीतीश सरकार की कर्मचारी जब तक नीतीश कुमार उसके ऊपर शिकंजा नहीं कसेंगे, जब तक नीतीश कुमार की नज़र उन कमीशन पर से नहीं हटेगा, तब तक ये सेविका और सहायिका उस कमीशन में भागीदारी लेते ही रहेंगे और सेविका और सहायिका को परेशान करते ही रहेंगे। लेकिन इसका मुख्य कारण क्या है कि सिर्फ खामोश। लोकतंत्र में अगर आप अपनी खामोशी खुद बना लेते हैं या बन जाते हैं तो करप्शन करने वाले की हौसला जो है बुलंद होता है और वो करप्शन करने वाले आपके पग पग पर जो है रुकावट डालेंगे और रुकावट के कारण होगा आपकी खामोशी। जब तक आप उस रुकावट के बदले में उसे कमीशन नहीं देंगे तब तक आपकी समस्या को वो उलझाएगा ही बल्कि सुलझाएगा नहीं। लेकिन मौका पाते ही वो आपको मौका पाते ही आपको भी नहीं छोड़ेगा, चूंकि इस इस करप्शन में जो नीचे से लेकर के ऊपर तक बताया जाता है कि करप्शन है, इसके लेकर के ये तमाम आ, एक चैनल बनाया गया है कि नीचे से लेकर के ऊपर तक जो है कमीशन पहुंचता है। मैंने कई सारे एविडेंस दिया भी है, कई सारे एविडेंस मैंने सरकार को दिखाया भी है, कई सारे जगहों की जो समस्या है वो आम जनता ने दिखाया भी है, लेकिन इस पर कोई पहल नहीं की जा रही। कारण क्या है कि कोई पहल नहीं की जा रही है, ये सबसे बड़ी सवाल है। सवाल तो ये तभी है जब सूत्रों के द्वारा जानकारी मिलता है, नीचे से ऊपर तक जो है कमीशन जाता है, लेकिन इसकी जांच किसी भी मंत्रालय की ओर से नहीं किया जाता है। जैसे हमने आपको दिखाया भी था कि कटिहार के बारसोई प्रखंड के सीडीपीओ अनीता कुमारी की पूरी ऑडियो मैंने दिखाया था, पूरा वीडियो दिखाया था। वहां के स्थानीय विधायक ने क्या किया कि नीतीश कुमार से लिखित रूप में जाकर के मिला और नीतीश कुमार को कहा कि कटिहार के बारसोई प्रखंड के जो सीडीपीओ अनीता कुमारी है वो खुलेआम रिश्वत लेती है, उसको अविलंब जो है बर्खास्त किया जाए। लेकिन इतनी सारी एविडेंस देने के बाद भी नीतीश कुमार ने उसके ऊपर कोई कानून कार्रवाई नहीं किया गया।
बल्कि उतने ही नहीं बल्कि वहां के उस सीडीपीओ से डीएम से लेकर के डीपीओ तक भय खाते थे, क्योंकि बताया ये जा रहा था कि डायरेक्ट उस सीडीपीओ का जो है मदन सहनी से कांटेक्ट है, और मदन सहनी जिसके सर पे हाथ रख दिया उसे फालतू आदमी से डरने की क्या।